नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की भर्तियों की पीईटी का परिणाम जारी हो गया है। कट ऑफ पहले लगेगा कि यह कट ऑफ बाद में लगेगा, लेखपाल भर्ती का विज्ञापन कब तक जारी होगा, कितने विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा, इन सब मुद्दों पर आज हम लोग बात करेंगे। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। और जिन विद्यार्थियों ने target with P S Parihar test series app को डाउनलोड ना किया हो तो target with P S Parihar test series app को भी डाउनलोड कर लें। टेस्ट सीरीज ऐप में भारत की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के टेस्ट सीरीज उपलब्ध उपलब्ध हैं और सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के पुराने प्रश्न पत्र भी आपको देखने को मिलेंगे। डेली करंट अफेयर्स और डेली न्यूज उसमें बिल्कुल निःशुल्क रोज अपडेट की जाती है। तो एक बार आप लोग target with P S Parihar dot com website को जरूर विजिट करें। चलिए शुरू करते हैं। पीईटी का परिणाम जारी हो गया है और विद्यार्थियों को बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत सारे प्रश्न विद्यार्थी पूछ रहे हैं इस परीक्षा को लेकर के, कट ऑफ को लेकर के, विज्ञापन को लेकर के। तो सबसे पहले तो हम लोग बात कर लेते हैं कट ऑफ को लेकर के। इसके बारे में मैंने एक वीडियो पहले ही बनाया है जिसमें आप लोगों से बताया कि सोशल मीडिया के माध्यम से जो बात वायरल हो रही है कि टोटल जो बात हो रही है कि आने वाली जो रिक्तियां हैं बाईस हज़ार, उनका पंद्रह गुना, तो पंद्रह गुना विद्यार्थियों को नहीं होगा। जिस जिस भर्ती का विज्ञापन जारी होगा उस भर्ती के पंद्रह गुना विद्यार्थियों को मुख्य परीक्षा में बिठाया जाएगा। इसके बाद में सबसे बड़ा जो क्वेश्चन है विद्यार्थियों का कि आखिरकार जो कट ऑफ होगा पीटी का वो विज्ञापन के समय ही जारी किया जाएगा या कट ऑफ बाद में जारी किया जाएगा। तो मैं आपको फिर से स्पष्ट कर दूं कि कट ऑफ अभी जारी नहीं किया जाएगा। आप लोग सपोज करिए, सोचिए कि, कि अगर कोई स्पेशल वैकेंसी है स्पेशल पदों के लिए जिसमें स्पेशल योग्यता मांगी जाती है और उसमें पदों की संख्या केवल मान लीजिए तीन सौ पद ही है, तीन सौ, तो इसमें तीन सौ पद ही है और इसका पंद्रह गुना विद्यार्थियों को अगर बुलाया जाना तो पंद्रह गुना विद्यार्थियों को बुलाने का मतलब है पैंतालीस सौ विद्यार्थी। अगर कट ऑफ पहले घोषित कर देंगे तो हो सकता है कि जो टॉप मेरिट में पैंतालीस सौ जो विद्यार्थी हैं इसमें से स्पेशल योग्यता का एक भी विद्यार्थी ना हो तो फिर क्या होगा। इसलिए ऐसा नहीं है। पहले ये क्या करेंगे कि भर्ती का विज्ञापन निकालेंगे, सभी से आवेदन लेंगे, कुल आए हुए जो आवेदन है उन आवेदनों में से भर्ती के पंद्रह गुना विद्यार्थियों की छटनी करेंगे, ना कि जो रिजल्ट जारी हुआ है इसका पंद्रह गुना विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा। तो इसको आप नोट कर लें, इसमें कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। इसलिए अगर लेखपाल भर्ती के लिए बात करें तो लेखपाल भर्ती में अब सभी से आवेदन लिए जाएंगे।
और जो विद्यार्थी आवेदन करेंगे उसका पंद्रह गुना या बीस गुना, पंद्रह से बीस गुना विद्यार्थियों को ये बुलाएंगे, जिनकी संख्या लगभग डेढ़ डेढ़ लाख के आसपास हो सकती है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि जो विद्यार्थी आवेदन करेंगे लेखपाल भर्ती के लिए वो टॉप के डेढ़ लाख विद्यार्थी ही हों। बहुत सारे विद्यार्थी तो आवेदन नहीं करेंगे। कोई भी प्रतियोगी परीक्षा होती है, अगर आप लोग देखेंगे कुल आवेदन करने वाले जो विद्यार्थी हैं उसका लगभग सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी या अस्सी प्रतिशत विद्यार्थी ही परीक्षा में बैठते हैं। इसलिए बहुत सारे विद्यार्थियों ने जो आवेदन किया था, जिनका पीईटी का रिजल्ट आ गया है, हंड्रेड परसेंट दावा है कि पूरे के जो पूरे विद्यार्थी हैं वो आवेदन नहीं करेंगे लेखपाल के लिए। और मैंने भी बहुत पहले भी इसी तरीके का वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों को बताया था कि इस बीच में जैसे चुनाव पास में आए बहुत सारे विद्यार्थियों की नौकरियां भी लग गई हैं। टीजीटी, पीजीटी इत्यादि का परिणाम जारी हो चुका है, टीजीटी का भी जारी हो गया है, पीजीटी का भी परिणाम जारी हो गया है। और बहुत सारे ऐसे भी विद्यार्थी हैं जो पहले से ही उत्तर प्रदेश में अन्य नौकरियों में, में चयनित हैं। उत्तर प्रदेश में समूह ग में सबसे छोटा, सबसे छोटी नौकरी होती है लेखपाल की। लेखपाल की नौकरी होती है दो हज़ार ग्रेड पे की, दो हज़ार ग्रेड पे की, दो हज़ार ग्रेड पे से लेकर के बयालीस सौ ग्रेड पे की तक की जो भर्तियां हैं उनको समूह ग में रखा जाता है। दो हज़ार के बाद में चौबीस सौ, सत्ताईस सौ, बयालीस सौ, तो बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो या तो अध्यापक के पद पर चयनित हैं या अन्य बहुत सारी भर्तियां हैं उनमें चयनित हैं। तो उन विद्यार्थियों ने जो चर्चित भर्ती है आने वाली लोअर की, और लोअर में, में काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्ट होती हैं जिसका अभी हाल ही मेंस हुआ है इसी तरीके की। इसमें तो केवल चार ही पद थे, लोअर में बहुत सारे पद होते हैं और भी जिनके अधियाचन पिछली भर्ती में नहीं आए थे तो उसके अधियाचन अगली भर्ती में आएंगे। और लोअर में कम से कम दस या बारह पोस्ट होती हैं। मैं बहुत सारे ऐसे भी जानता हूँ, लेख बहुत सारे परिचित के लेखपाल हैं जिन्होंने पीईटी को दिया है, जो बनना चाहते हैं लोअर। बहुत सारे ऐसे वीडियो जो 2015-16 में वीडियो के पद पर चयनित हुए थे, जो भर्ती पहले आई थी, उन्होंने भी पीईटी दिया है और उनके बहुत अच्छे नंबर भी हैं। तो वो विद्यार्थी भी लेखपाल, कोई भी वीडियो लेखपाल नहीं बनना चाहता। कोई भी लेखपाल जो पहले लेखपाल के पद पर रहा वो दोबारा लेखपाल नहीं बनेगा। बहुत सारे जो टीचर्स हैं वो भी नहीं बनेंगे। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि इसमें लगभग जो ढाई लाख विद्यार्थी हैं, दो से ढाई लाख विद्यार्थी हैं, दो से ढाई लाख विद्यार्थी हैं ये, तो निम्नतम जो डेढ़ लाख लेना है वो इन्हीं में से लिया जाएगा। और न्यूनतम जो विद्यार्थी और जिनकी ढाई लाख तक रैंक है उनको भी मौका लेखपाल की मुख्य परीक्षा में देने को मिल सकता है। जो कट ऑफ मैंने आप लोगों से बताई थी कि जिनके अड़सठ नंबर हैं वो 100 परसेंट लेखपाल की मुख्य परीक्षा में बैठने वाले हैं और इसकी जो cut off है वो अड़सठ से बहुत कम नीचे तक जा सकती है, अड़सठ से लेकर के छाछठ तक भी जा सकती है लेखपाल भर्ती की मुख्य परीक्षा के लिए cut off. चूंकि cut off पहले घोषित नहीं की जाएगी, बाद में घोषित की जाएगी, इसलिए ऐसा होने जा रहा है। और अब हम बात करें कि अगर लेखपाल भर्ती का विज्ञापन कब तक जारी होगा, तो लेखपाल भर्ती के बारे में आ, मैंने पहले भी बताया था कि थोड़ा सा समस्याएं हैं, चूंकि अभी विद्यार्थियों ने जो धरना प्रदर्शन किया था वहां से भी यही जानकारी दी गई थी कि इसमें योग्यता को लेकर के कुछ समस्याएं हैं भी, और उम्मीद है कि वो बहुत जल्दी मामला क्लियर हो जाएगा। नवंबर के लास्ट में ही लेखपाल भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी हो सकता है, या अगर विषम परिस्थितियों में अगर अनुमति नहीं मिली या थोड़ा सा देरी हुई तो ज़्यादा से ज़्यादा दिसंबर के फर्स्ट वीक या दिसंबर के शुरुआत के जो दिन है दस तारीख तक इसका जो विज्ञापन है वो हंड्रेड परसेंट लेखपाल भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी हो जाएगा। और और cut off कैटेगरी वाइज होगा या ओवरऑल पंद्रह गुना विद्यार्थियों को बुलाएंगे, कैसी क्या चीज़ें हैं इसके बारे में थोड़ा सा अभी देखना पड़ेगा। स्वास्थ्य विभाग की जो VACANCY आने वाली है A N M J N M वाली, वो पहले भर्ती आ सकती है, क्योंकि लेखपाल में थोड़ा समस्या है इसलिए पहले इसी का विज्ञापन ये निकाल सकते हैं। तो जब स्वास्थ्य विभाग की भर्ती विज्ञापन जारी हो जाएगा तो ये सब डाउट्स भी क्लियर हो जाएंगी। इसके लिए अभी आप लोगों को UPSSSC की ऑफिशियल नोटिस का इंतजार करना होगा। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें, और जिन छात्रों ने target with P S Parihar app को डाउनलोड ना किया हो तो target with P S Parihar app को भी डाउनलोड कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।